वो कैसे पता करेंगे, उसके लिए हमने टेस्ट किया था। सबसे पहला टेस्ट था जो done by the pregnant mother, कौन सा था? किक काउंट या तो फीटल मूवमेंट को मॉनिटर करना। अब फीटल मूवमेंट में दो, इसको ग्राफिकल प्रेजेंट करें तो दो चीज़ें मिल रही थी, एक तो ये नॉर्मल था और दूसरा ये एबनॉर्मल था। अब क्वेश्चन क्या आ जाए, यदि एनक्लेक्स की स्टोरी सुने तो एनक्लेक्स कैसे क्वेश्चन देता है, अप्लाइड क्वेश्चन कैसे आएंगे। मान लीजिए यहाँ पे दो फाइंडिंग थी, दस मूवमेंट वो प्रेजेंट कर रहा है, ड्यूरेशन क्या था? टू आवर्स में, ये था रेस्टिंग स्टेज में, और दूसरा क्या था कि ट्वेल्व आवर में अगेन टेन मूवमेंट, लेकिन ये क्या था? एक्टिव मूवमेंट था। ये सारी कंडीशन फीटस को हेल्दी बताती है, लेकिन ये कंडीशन हमें ना मिले तो दूसरी क्या मिल जाएगी अपने को? It indicate any distress condition. तो मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन इसको अप्लाइड बना दूं तो देखो, एक फीमेल जो थर्टी वीक की प्रेग्नेंट है, क्वेश्चन ध्यान से सुनना, अपने नोट्स में ऐड कर लेना। एक फीमेल जो थर्टी वीक की प्रेग्नेंट है, आप ओपीडी में हैं और आपको आकर कह रही है कि कल जितना मूवमेंट मुझे फील हो रहा था आज उतना मूवमेंट फील नहीं हो रहा। Then we just कि we ask, we just ask to the mother कि एक काम करो, दो घंटे में खाना खाने के एक घंटे बाद लेफ्ट लेटरल पोजीशन में लेट कर आप दो घंटे तक फीटल मॉनिटरिंग करो। यदि मूवमेंट दस से कम आ रहे हैं तो हम नेक्स्ट जो इन्वेस्टिगेशन है वो करेंगे। Then what you expect कि उसी समय ऑब्स्टेट्रिशियन को ये बात आपने बताई कि सर या मैडम ये पेशेंट थर्टी वीक की प्रेग्नेंट है और फीटल मूवमेंट कम लेकर के आई है, हमने अगेन फीटल मूवमेंट <coughs> को मॉनिटर करने के लिए बोला तो उसमें भी फीटल मूवमेंट कम है। Then what you expect कि ऑब्स्टेट्रिशियन उसको घर जाने के लिए बोलेगी या फर्दर इन्वेस्टिगेट करवाएगी? ओके, सो फर्दर इन्वेस्टिगेशन कौन सा होगा? दो टाइप के फर्दर इन्वेस्टिगेशन हैं। वन is एक स्क्रीनिंग टेस्ट है एंड दूसरा है डायग्नोस्टिक टेस्ट। सो जो स्क्रीनिंग टेस्ट है उसमें भी दो टेस्ट हमने देखे थे, एक होता है मॉडिफाइड बायोफिजिकल टेस्ट जो आज हम पढ़ेंगे और दूसरा होता है एनएसटी। सो यदि यहाँ पे कोई एबनॉर्मलिटी आती है then next screening test is NST. तो ये भी हमने पढ़ लिया था एंड एनएसटी भी हमने कंप्लीट कर लिया था। अब देखो एनएसटी के रिजल्ट पे भी पहुंचो, एनएसटी में भी हमारे सामने दो फाइंडिंग है और वो क्या थी, यदि एनएसटी एक कंडीशन है कि वो नॉर्मल आ रही है एंड दूसरी कंडीशन है कि वो एबनॉर्मल आ रही है। सो, यदि एनएसटी एबनॉर्मल आए देन उसका अगला स्टेप क्या है? आप फीमेल को allow to go to home या फिर evaluate for further distress condition. तो हम एबनॉर्मल आएगा तो उसके लिए भी हम फर्दर इवेलुएट करेंगे। And what is the further evaluation? That is diagnostic या तो confirmatory test known as biophysical test. Clear है? चलिए साहब, तो यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया था। एंड पहले हमने डिस्कस किया था what are the fetal movement और द किक काउंट मॉनिटरिंग, दूसरा हमने किया था व्हाट इज एनएसटी। ये दोनों ही हमने कंप्लीट कर लिए हैं। यदि मैं आपसे पूछूँ what are the finding of NST, तो उस पर तीन फाइंडिंग थी, एक, दो और तीन। तीन फाइंडिंग कौन कौन सी थी? जो पहली फाइंडिंग थी उसमें फीटल हार्ट रेट देख रहे थे, दूसरी फाइंडिंग थी उसमें वेरिएबिलिटी देख रहे थे, और तीसरी फाइंडिंग थी उसमें एसिलरेशन देख रहे थे। एसिलरेशन अच्छा होता है या खराब होता है? अच्छा होता है। यदि बेसिकली मूवमेंट के साथ में हार्ट रेट बढ़ रही है, इसका मतलब फीटस हेल्दी है। और मैंने ये भी बात बोली थी कि जब कोई प्रेग्नेंट लेडी हमारे लेबर रूम में एडमिट है और यदि उसका एनएसटी कर रहे हैं तो फीटल मूवमेंट के लिए हम उसको क्या देते हैं, एक बेल देते हैं। जैसे ही मूवमेंट आएगा देन वो बेल कंप्रेस करेगी, प्रेस करेगी एंड वो ग्राफ पे एरो आ जाएगा। तो एरो के साथ में यदि फीटल हार्ट रेट बढ़ रही है, इसका मतलब क्या है कि फीटस हेल्दी है। लेकिन इसकी एबनॉर्मल फाइंडिंग क्या है? इसकी एबनॉर्मल फाइंडिंग थी या तो हार्ट रेट 110 से नीचे चले जाए या तो 160 से ऊपर चली जाए। दूसरी थी जो बीट टू बीट वेरिएबिलिटी थी, उसमें क्या था, या तो एब्सेंट हो जाए या तो साइनोसोइडल वेरिएशन देखने को मिले। तो ये भी इंडिकेशन टू हाइपोक्सिया और ये इंडिकेशन टू एनीमिया। और स्पेशली एनीमिया किस केस में, जैसे आर एच इनकम्पेटिबिलिटी हो जाए या वैसा प्रिविया हो जाए या twin to twin transfusion syndrome हो जाए। चलो, एंड इसमें हमने क्या देखा था, एसिलरेशन वाले पार्ट में हमने क्या देखा था, यदि एसिलरेशन नहीं हो रहा है, पहले 20 मिनट में एसिलरेशन कितना होना चाहिए था, एटलीस्ट दो, है ना। लेकिन यदि नहीं हो रहा है तो उसको एबनॉर्मल मानेंगे या नॉर्मल? अभी हम उसको एबनॉर्मल नहीं कहेंगे। देन नेक्स्ट स्टेप में उसको क्या करना है, अगेन मॉनिटर करना है, देन 20 मिनट मोर हमें टाइम देना है। और दोनों को मिलाकर 40 मिनट में यदि दो एसिलरेशन ना आए then go the further investigations and that is diagnostic test. चलिए, ये बात हमने कंप्लीट कर ली थी, इतना क्लियर है। एक क्वेश्चन आता है what you mean by NST से रिलेटेड। एक क्वेश्चन आता है what you mean by reactive and non reactive NST.
ये बात मैंने कल बता दी थी। रिएक्टिव एनएसटी मतलब all the findings are normal, और नॉन रिएक्टिव मतलब इट इंडिकेट एबनॉर्मलिटी। ये एनक्लेक्स के सोंडर्स में क्वेश्चन दे रखा है, आपको अभी सॉल्यूशन भी दिया जाएगा, याद रखना है क्या मतलब होता है एनएसटी रिएक्टिव और एनएसटी नॉन रिएक्टिव। कई बार एक बहुत ही जिसके लिए हम सोचते भी नहीं, हम सारा टॉपिक पढ़ लेते हैं, हमने टॉपिक पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया और टॉपिक के सबसे स्टार्ट के पॉइंट से ही क्वेश्चन दे दिया जाता है, हमें पता नहीं चलता। एंड वो यही है कि बेसिक मतलब क्या होता है एनएसटी रिएक्टिव और नॉन रिएक्टिव का, ये इतना सा हमें याद रखना है। चलो, सो अभी तक हमने पढ़ा है what is fetal movement monitoring and दूसरा हमने पढ़ा है व्हाट इज एनएसटी। लेकिन एक और बात करते हैं रिलेटेड टू द मॉनिटरिंग। मान लीजिए कोई फीमेल जो ड्यूरिंग लेबर हमारे पास में आती है, ड्यूरिंग लेबर हमारे पास में आने का मतलब है कि लगभग 37, 38, 39 वीक लेकर के ट्रू लेबर पेन के साथ में हमारे पास में आती है, देन उसके लिए जो फीटल मॉनिटरिंग करते हैं this is called as CTG। तो अगला जो अपना टॉपिक है देखो, this is called as CTG। CTG क्या है? कुछ भी नहीं है सीटीजी, सिर्फ एक वर्ड में बोलूंगा। एनएसटी जो कर रहे थे वो लेबर स्टार्ट होने से पहले, और जब एनएसटी को ड्यूरिंग लेबर किया जाता है, यानी कि ट्रू लेबर पेन स्टार्ट हो गए हैं और उस दौरान जो फीटस की मॉनिटरिंग की जाती है ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन या मशीन के द्वारा, उसको हम बोलते हैं सीटीजी। कुछ भी अंतर नहीं है, बस एक अंतर और ऐड करना है कि ट्रू लेबर पेन में यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाते हैं। यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन के साथ में यदि हम हार्ट रेट को मॉनिटर करें during labour, this is called as CTG। तो अगला आज का टॉपिक है अपना। चलिए मैं आपसे पूछूं, ध्यान दीजिए प्लीज, एक और बात सुन लीजिए। यदि मैं आपसे पूछूं एनएसटी और सीटीजी दोनों में ज्यादा चांस किस में है क्वेश्चन आने के? Very very important, that is CTG is a more important than the NST, याद रखना है। चलिए, so the next topic that is CTG। बहुत सारे लोग इसी टेस्ट को कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट से के रूप में भी पढ़ाते हैं। तो सीटीजी को ही हम दूसरे नाम से भी जान सकते हैं, we just know contraction stress test. अपनी जो सोंडर्स है उसमें इसको कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट के साथ में कोरिलेट करके दिखाया हुआ है, और बहुत सारे टीचर भी इसको सीटीजी की जगह, अ, अपना कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट के नाम से पढ़ाते हैं। चलिए, so what is the meaning of CTG? इसका मतलब है Cardiotocograph, cardiotocograph. Same कहानी और भी है जिसको हम स्ट्रेस, कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट के नाम से जानते हैं। दोनों में कुछ भी अंतर नहीं है, दोनों का नाम एक ही है। आइदर आपसे पूछे कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट या तो आपसे पूछे कार्डियोटोकोग्राफ, दोनों का मतलब एक ही है। चलो ये होता क्या है, डेफिनेशन देखें तो देखो, this is called as intrapartum fetal monitoring. अब मैं आपसे पूछूं what is the meaning of NST, आप कहेंगे एंटीनेटल या तो एंटीपार्टम। दोनों में अंतर देखो, दिस इज द इंट्रा यानी जब लेबर शुरू हो गया, it means labour start, labour start हो गया तब हम यदि फीटस की मॉनिटरिंग करें, कैसे? मान लीजिए आप एक लेबर रूम में गए, पहली बार आपकी पोस्टिंग लगी और आप लेबर रूम में गए, आपने देखा कि कोई फीमेल बियर डाउन कर रही है, ई करके बियर डाउन इफेक्ट दिखा रही है। एक जीआर है फर्स्ट ईयर की, वो सर्वाइकल डायलेशन देख रही है, अच्छा तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, एंड उस फीमेल के बगल में लेटरल साइड में एक मशीन लगी हुई है जिससे लगातार मॉनिटरिंग चल रही है। इस मॉनिटरिंग को हम क्या कहेंगे? कार्डियोटोकोग्राफी। इसका मतलब आप क्या समझेंगे, इस फीमेल को लेबर पेन स्टार्ट हो चुका है एंड लेबर पेन के दौरान क्या हो रहा है, uterine contraction. As we know, हम सब जानते हैं यूट्रस में जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तो कॉन्ट्रैक्शन के दौरान यूट्रस के जो ब्लड वेसल्स हैं वो क्या करेगी, नैरो हो जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट करेगी प्रेशर के कारण। हमेशा याद रखना प्रेशर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वॉल्यूम के, यदि प्रेशर बढ़ रहा है तो वहां पे वॉल्यूम कम हो जाएगा। तो फीटस के ऊपर ब्लड सप्लाई, जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो फीटस के ऊपर ब्लड सप्लाई ज्यादा जाएगी या कम जाएगी? कम जाएगी। तो फीमेल जब बियर डाउन इफेक्ट लगा रही है तो यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, जब यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो जो सर्कुलेशन है फीटस को कम जा रहा है, फीटस को सर्कुलेशन कम जाएगा तो ऑक्सीजन और ग्लूकोज भी कम मिलेगी, जिसके कारण फीटस स्ट्रेस में चला जाएगा। तो ये देखने के लिए क्यों कर रहे हैं, ये देखने के लिए कि कहीं during the labour foetus distress में तो नहीं जा रहा है, और ये देखने के लिए हम कार्डियोटोकोग्राफी या तो इंट्रापार्टम फीटल मॉनिटरिंग करते हैं। चलिए साहब, सो बेसिकली नेक्स्ट लिख लेंगे वहन, थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आ जाए इसलिए लिख लेंगे वहन NST done during labour is called CTG. और सिंपल वर्ड में लिखेंगे NST during labour is called as CTG. चलिए अब देखो इसमें क्या करते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये मैंने एक ग्राफ लिया है, जैसे ईसीजी में ग्राफ निकलती है, ईसीजी में ग्राफ पेपर निकलता है, वैसे ही सीटीजी मशीन या एनएसटी मशीन से ग्राफ पेपर निकलता है। एनएसटी में हम केवल एक लीड लगा रहे थे, सीटीजी में दो लीड लगाना है। सो स्पेशली सीटीजी में जो मॉनिटरिंग होगी वो दो चीजों की होगी। किसकी? नीचे देखो, नीचे लिखा है मैंने यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन और ऊपर same fetal heart rate. So dear friend, NST में केवल हार्ट रेट को मॉनिटर कर रहे थे, लेकिन सीटीजी में हमें यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन और हार्ट रेट दोनों को कोरिलेट करना है। नेक्स्ट, एनएसटी में फीटल मूवमेंट के साथ में हार्ट रेट बढ़ रही थी, लेकिन सीटीजी में जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन होगा, बताओ ब्लड सप्लाई कम होगी या ज्यादा होगी? कम, तो फीटस डिस्ट्रेस में जाएगा। और कल मैंने बोला था the earliest changes seen in parameter of the rate, parameter of the heart movement, that is rate कम हो जाती है। कौन सा पैरामीटर है जैसे ही फीटस डिस्ट्रेस में जाएगा तो सबसे अर्लीस्ट चेंज होगा, that is fetal heart rate. तो जब फीटस के पास में यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन हुआ तो ब्लड सप्लाई कम हुई, जैसे ही कम हुई देन फीटस की हार्ट रेट कम होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहां पर मान लीजिए हार्ट रेट 140 चल रही है, जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन आएगा तो हार्ट रेट क्या होनी चाहिए? कम, डिक्रीज हार्ट रेट। और इस सिचुएशन को हम बोलते हैं डीसेलिरेशन। एनएसटी में हार्ट रेट क्या हो रही थी? बढ़ रही थी, लेकिन यहां पे क्या मिल रही है? डीसेलिरेशन मिल रही है, कम होगी। कम होना मतलब हार्ट रेट कम होना मतलब फीटस डिस्ट्रेस में गया है। अब ये हमें पता करना पड़ेगा कि ये डिसेलिरेशन एक नॉर्मल लिमिट का है या बहुत ज्यादा हो रहा है, इसके पीछे का कारण क्या है। इसका हर लाइन एक क्वेश्चन है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। यदि मैं रहूं एग्जामिनर यहां पे तो बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन दूं, और ऐसे दो तीन बार AIIMS में क्वेश्चन आए हुए हैं कि what you mean by deceleration, what are the variety of deceleration. थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे लेकिन हर लाइन इंपॉर्टेंट है। वो पढ़ने से पहले अभी तक आपको एक चीज समझ में आ जानी चाहिए कि सीटीजी में स्पेशली दो चीजों में रिलेशनशिप होने वाला है। The one is uterine contraction, another is हार्ट रेट। यहाँ पे हार्ट रेट क्या होगी, जैसे ही स्ट्रेस में जाएगा कम हो जाएगी। चलिए सो अगेन ऊपर हम देखेंगे this is the heart rate, this is the fetal heart rate, और दूसरी तरफ देखो this is the uterine contraction. देखो ये जो ग्राफ है वो यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन को बता रहा है, यहाँ पे हुआ है यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शन। अब यदि मैं डायग्राम ए बनाऊँ और ऊपर में डायग्राम बी बनाऊँ, दोनों में क्या रिलेशनशिप है बताओ? ये किसको इंडिकेट कर रहा है? This is the uterine contraction. तो जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन हुआ हार्ट रेट क्या हुई? कम हुई। देखो इन दोनों में रिलेशन बिठाओ, यहाँ पे यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन हुआ तो यहाँ पे हार्ट रेट कम हुई। नॉर्मली हार्ट रेट कम होना is called as deceleration. Again इसमें देखो यहाँ पे भी मैंने क्या बताया है, जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन हुआ देन इसमें भी हार्ट रेट कम हुई है। ऐसे ही यहाँ पे भी जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन हुआ हार्ट रेट कम हो रही है। अब दो पैरामीटर जो आपको याद रखने हैं सीटीजी में वो क्या है, हमेशा relationship between the fetal heart rate and uterine contraction. जब जब भी यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन होगा इसका मतलब है कि हार्ट रेट कम होगी। चलिए सो अब देखो नेक्स्ट, यदि हम कहें कि कोई फीमेल जिसका हम सीटीजी करने जा रहे हैं, कार्डियोटोकोग्राफी करने जा रहे हैं, तो उस फीमेल के एब्डोमिन पे हमें दो इलेक्ट्रोड लगाने हैं। एनएसटी में सिर्फ हम क्या देख रहे थे, फीटल हार्ट रेट, लेकिन यहाँ दो चीजें देख रही है, one is uterine contraction and another is heart rate. तो एब्डोमिन पे कितने ट्रांसड्यूसर लगाएँगे, दो ट्रांसड्यूसर, जैसा कि इस डायग्राम में दिखाया गया है। अब देखो, are you able to see this diagram? सबको नजर आ रहा है? चलिए बताओ, दीज आर द ट्रांसड्यूसर। एक ट्रांसड्यूसर ये लगा हुआ है और एक ट्रांसड्यूसर दूसरी जगह लगा हुआ है। यदि मैं इसको यूट्रस बना दूँ, यदि मैं इसको यूट्रस बना दूँ, और अगेन तो अब मैं आपसे पूछूं, चलो you just tell me A and B कौन सी जगह यूट्रस का फंडस है, ए पे है या बी पे है? ए पे फंडस है। तो एक तो ट्रांसड्यूसर हमने कहां लगा रखा है, देखो ट्रांसड्यूसर कहां है, दिस इज द ट्रांसड्यूसर। एक ट्रांसड्यूसर कहां पे लगा रखा है हमने, फंडस ऑफ द यूट्रस पे, और दूसरा ट्रांसड्यूसर कहां पे लगा रखा है, this is the umbilicus. Umbilicus के नीचे लगा रखा है या ऊपर? नीचे। इसका मतलब ये लगा रखा है फीटल की हार्ट रेट को देखने के लिए और ये लगा रखा है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को देखने के लिए। तो सीटीजी में we have to put two transducer on the female abdomen. One is specially fetus के बैक पे। अब फीटस का बैक कैसे पता चलेगा? वी डू द मैन्योर। कौन सा वाला? Second Leopold. Second Leopold manoeuvre करके हम देखेंगे और इससे हमें फीटल का बैक पता चल जाएगा। दूसरा देखो, तो इस स्पेशली जब भी फीटस सिफेलिक प्रेजेंटेशन में होता है, इसका मतलब है हमेशा उसकी heart rate below the umbilicus होगी। चलिए साहब, और साइड कैसे पता करोगे? जिस साइड बैक होगा उसी साइड पेल्विस में उसकी पोजीशन होगी, है ना। तो मान लीजिए बैक इस साइड में है तो हमें इस साइड ज्यादा सुनाई देगा, बैक पे ही तो हार्ट रेट ज्यादा सुनाई देती है, तो यदि बैक इस साइड है तो हार्ट रेट इधर ज्यादा सुनाई देगा। चलिए, अभी तक आपको इतना समझ में आया होगा कि ये दो ट्रांसड्यूसर क्यों लगा रखे हैं, और यदि हमने दो लगा रखे हैं तो उसकी लोकेशन कैसे डिसाइड करनी है, क्या दोनों को ऊपर लगाना है, दोनों को नीचे लगाना है। एक्चुअली एक तो हमेशा फंडस ऑफ द यूट्रस पे लगाना है ताकि ये कॉन्ट्रैक्शन को मॉनिटर कर सके, और दूसरा कहां लगाएंगे, जहां पे फीटस की पोजीशन है, और पोजीशन डिसाइड करेंगे लियोपोल्ड सेकंड, और उसी के बेसिस पे हम उस सेकंड ट्रांसड्यूसर को लगाएंगे। तो ये बा-, वाली बात आप लिख लीजिए। Next, in CTG two transducer is used. दो ट्रांसड्यूसर लगाएंगे, डायग्राम में देखो, एक लगाएंगे फॉर फीटल हार्ट रेट और दूसरा लगाएंगे फॉर यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन। चलो, अब हमेशा ये जो फीटल हार्ट रेट है इसको असेस करने के लिए transducer put always near the back of the fetus.
एंड ये वाला जो ट्रांसड्यूसर है हमेशा कहां पे लगाएंगे? Fundus of uterus, put on fundus of uterus. चलो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये दोनों ही कहानी मैंने चित्र में दिखा दिया है, चित्र में दिखाया गया। कौन सा वाला? ये देखो। सो, अब इसको लिख लो, if it is ask in image based question, यदि ये इमेज बेस्ड क्वेश्चन में पूछा जाए तो this is the CTG monitoring. चलिए देन अब देखो कुछ इंट्रोडक्टरी बातें लिख लेते हैं about the CTG. Key point about CTG. सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म क्या है? अभी लिखवा रखी थी मैंने, cardiotocograph gram. The second is it is done as same like NST. इसमें भी वैसे ही फीमेल को या तो रिक्लाइन पोजीशन में या तो सेमी फाउलर पोजीशन और द लेफ्ट लेटरल पोजीशन में हम मॉनिटर करते हैं। चलो, सीटीजी में all the parameter should be monitor जो हमने एनएसटी में मॉनिटर किए थे। So all parameter of NST should be monitor. तो दोनों में क्या अंतर है? इसमें भी एसिलरेशन देखेंगे, इसमें भी बीट टू बीट वेरिएबिलिटी देखेंगे, इसमें भी फीटल हार्ट रेट देखेंगे, लेकिन इसके साथ में additional parameter and additional parameter है दैट इज डीसेलरेशन। कॉन्ट्रैक्शन तो यूट्रस में हो गया, हम पैरामीटर की बात कर रहे हैं। पैरामीटर स्पेशली जो मॉनिटर करेंगे बच्चे के पैरामीटर, वो है डीसेलरेशन।
डिसेलिरेशन। अब सारे के सारे पैरामीटर जनरली हमें पता चल जाएँगे एनएसटी में, इसलिए स्पेशली डिसेलिरेशन किसमें देखेंगे? Specially it is seen in CTG. CTG में स्पेशली हमें फोकस करना है किसको? डिसेलिरेशन को। बाकी पैरामीटर हमें किससे पता चल जाएँगे? एनएसटी करके, यदि पेशेंट का एनएसटी कर रखा है तो उससे हमें पता चल जाएगा। चलिए, नहीं पता कर रखा है तो इसे भी देख सकते हैं, कोई बात नहीं है। But specially the CTG will focus on the deceleration. Deceleration का मतलब क्या है? हार्ट रेट का कम होना, किसके साथ में? यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन के साथ में। चलो अब देखो क्या होता है deceleration. So actually effect of uterine contraction on fetus. Next है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन का क्या इफेक्ट आएगा, इसी इफेक्ट को हम डिसेलिरेशन के इफेक्ट में देखते हैं। सो देखो, मान लीजिए कोई प्रेग्नेंट फीमेल है एंड इसके यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन हुआ। अब कॉन्ट्रैक्शन होते ही अगेन एक डायग्राम देखो, मान लीजिए ये यूट्रस है एंड इसकी वॉल पे कॉन्ट्रैक्शन हुआ, जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन हुआ then uterus ने वॉल्यूम कम कर दिया। अब ये वॉल्यूम कम किया तो ए और बी दोनों डायग्राम में कंपेयर करो, किस डायग्राम का कैविटी प्रेशर बढ़ जाएगा? ए का कैविटी प्रेशर बढ़ेगा, यानी कि इसके अंदर का प्रेशर कौन से डायग्राम में ज्यादा हो जाएगा? ए में ज्यादा हो जाएगा, बी में? बी का यूटेराइन प्रेशर बढ़ जाएगा। क्यों? पहले यूट्रस डायलेटेड था, उस दौरान वॉल्यूम नॉर्मल था, बट जैसे ही प्रेस किया तो वॉल्यूम डायमीटर कम हो गया ना, सरफेस एरिया कम हुआ, सरफेस एरिया कम हुआ तो अंदर का प्रेशर बढ़ गया। नॉर्मली जब यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसकी वजह से यूट्रस का प्रेशर बढ़ जाता है। भाई कोई भी चीज मान लीजिए, जैसे एक बैलून ले, है ना, तो बैलून नॉर्मली फूला हुआ है तो बैलून के अंदर का जो प्रेशर है वो कम होगा या ज़्यादा होगा? कम होगा। लेकिन जैसे जैसे बैलून को हम नैरो करेंगे, सिकोड़ेंगे, तो अंदर का प्रेशर बढ़ जाएगा। चलिए, so resulting increase यूटेराइन, इसको ऐसे लिख लेते हैं, increase pressure of uterine cavity, या तो इनसाइड ऑफ यूट्रस लिख लेते हैं, यूट्रस के अंदर का प्रेशर बढ़ जाएगा। हम सब जानते हैं कि जब प्रेशर बढ़ता है तो वॉल्यूम कम होता है, है ना। ये दोनों pressure is reversely proportional to volume होता है। दाब ज़्यादा लगेगा तो प्रेशर कम हो जाएगा। जैसे एक पाइप का एग्जाम्पल ले लो, यदि हम पाइप को नैरो करेंगे तो नैरो करने पर पाइप का प्रेशर बढ़ेगा या कम होगा? बढ़ेगा, लेकिन फ्लो होने वाला जो फ्लूइड है उसकी मात्रा कम हो जाएगी। सो स्पेशली इसकी वजह से decrease volume of blood which coming to fetus is decrease, ये कम हो जाएगा। अब इसके दो रिजल्ट आएँगे। ये वाली लाइन दोबारा से पढ़ो आप सब लोग, decrease volume of blood which is coming to the fetus, fetus पर आने वाला ब्लड कम हो जाएगा, <clears throat> उस पर फ्लो कम होना स्टार्ट हो जाएगा। अब मान लीजिए बच्चे को सर्वाइव करने के लिए नॉर्मली 8 एम एल पर के जी पर मिनट के हिसाब से ऑक्सीजन आ रही थी, अब यहाँ पर कम होगी या बढ़ जाएगी? कम होगी। कम होगी तो बच्चा उस चीज को टॉलरेट कर पाएगा क्या कि अरे यार ऑक्सीजन क्यों, यदि हमारा भी मुँह और नाक दोनों बंद कर लिए जाए तो हम तड़पना स्टार्ट कर देंगे। ऐसे ही ऑक्सीजन बच्चे पे कम जाना स्टार्ट हुई तो बच्चा डिस्ट्रेस में जाना स्टार्ट होगा। देन दो रिजल्ट आएँगे। If the child is healthy, आप और मैं थोड़ी देर तक हमारा नाक और मुँह बंद कर लेंगे तो हम कोशिश करेंगे इधर उधर होने की, लेकिन मरेंगे नहीं। लेकिन वो व्यक्ति जो सीओपीडी वाला है या वो व्यक्ति जिसमें हार्ट फेल्योर की संभावना है, यदि उसका नाक और मुँह बंद कर लेंगे तो उसके मरने की दर बढ़ जाएगी इमीडिएटली। तो ऐसे ही दो कंडीशन देखिए, यदि फीटस हेल्दी है तो इस डिक्रीज ऑक्सीजन सप्लाई को टॉलरेट कर लेगा, और यदि हेल्दी नहीं है तो इस डिक्रीज O2 सप्लाई को टॉलरेट नहीं कर पाएगा और इमीडिएटली उसकी हार्ट रेट गोज डाउन। उस कंडीशन को हम कहेंगे डीसेलरेशन। सो यदि यहां पर if the fetus is normal, if fetus is healthy, then it can be tolerate, इसको टॉलरेट किया जा सकता है। किसको? ब्लड सप्लाई कम होने को टॉलरेट किया जा सकता है, और जिसकी वजह से fetal heart rate remain normal.
और फीटल हार्ट रेट नॉर्मल रह सकती है। चलो दूसरा, यदि फीटस हेल्दी नहीं है, इफ फीटस इज अनहेल्दी, तो इसको टॉलरेट नहीं कर पाएगा, कैन नॉट टॉलरेट, इसको टॉलरेट नहीं कर पाएगा, एंड जिसकी वजह से फीटल हार्ट रेट डिक्रीज। इसी को हम कहते हैं this is called as deceleration, this is called as deceleration. यदि हार्ट रेट एक दो कम हो रही है लेकिन विद इन सेकेंड में वापस नॉर्मल हो रही है, it should be consider is normal. और यदि एक्चुअली कम हो रही है, जैसे 10 कम हो गई, 15 कम हो गई, रिमेन फॉर फ्यू मिनट्स, वो कम ही है, देन इंडिकेट द डिसलेरेशन। ये बात समझ में आई या नहीं आई? बताओ। डिसलेरेशन यानी हार्ट रेट कम हो, होगा कब? जब फीटस की हेल्थ स्टेट नहीं रहेगी या प्रोलोंग टाइम तक ऑक्सीजन सप्लाई नहीं होगी, तब उसकी हार्ट रेट कम होना स्टार्ट हो जाएगी। सीटीजी में जो बेस्ट पैरामीटर है दैट इज डिसलेरेशन। चलिए अब क्या मतलब होता है, what you mean by fetal heart rate deceleration, इसको लिख लेते हैं। That is fetal heart rate deceleration लिख लीजिए। जब वहन fetal heart rate decrease by, ये याद रखना है, 15 बीट पर मिनट फॉर 15 सेकेंड और एसोसिएटेड विथ यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन। अब ये हमारे सामने फाइंडिंग आ गई। इसमें तो हमने कहा था, देखो एक बार ध्यान दो, इसमें तो हमने कहा था कि हार्ट रेट का कम होना, लेकिन what is the definition of decrease heart rate, ये वाली बात, जब भी यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन आएगा तो 15 बीट कम हो जाएगी और दे रिमेन फॉर 15 सेकेंड, 15 सेकेंड तक वो कमी बनी रहेगी। This is called as deceleration. और यदि ऐसा किसी भी फीटस में देखने को मिले, it indicate abnormal finding, abnormal finding.
This is called as abnormal finding, very very important. चलो अब दो चीजें आपके सामने निकल कर आई है, उसमें कंफ्यूज नहीं होना, इसलिए इन दोनों को गोले में बंद कर लो। कौन सी? आपको यदि पूछा जाए फीटल हार्ट रेट एसिलरेट कर रही है, इसका मतलब फीटस हेल्दी है या fetus is in state of problem? Fetus healthy है। यदि आपके सामने निकल कर आए फीटल हार्ट रेट डिसेलिरेट, इसका मतलब फीटस इज इन हेल्दी और fetus is in problem. Very good. So keep in mind, हमेशा याद रखना है, if fetal heart rate is accelerate या acceleration then indicate healthy fetus. और कभी सोचना ही नहीं है। और यदि fetal heart rate indicate deceleration, indicate any pathological यानी abnormal condition to fetus, pathological state to fetus. Always always remember decelerate is indicate the abnormality. याद रखना है, always remember deceleration is a not normal. Always always indicate deceleration is a not normal. चलो अब ये डिसेलरेशन है जो तीन स्टेट में होती है, इसके टाइप होते हैं जो कि सोंडर्स में अच्छे से समझा रखा है, हमारे नोट्स में भी अच्छे से समझा रखा है, क्वेश्चन भी दे रखा है। तो चलो नाउ स्पेशली हम बात करते हैं टाइप ऑफ डिसेलरेशन। सबको गुड इवनिंग, जितने भी दोस्त यूट्यूब पे देख रहे हैं उनको भी बहुत सारा प्यार और गुड इवनिंग। <clears throat> देखो यहाँ से पढ़ने के बाद कभी आप क्वेश्चन को गलत नहीं कर सकते, तो थोड़ा अच्छे से एक साथ पढ़ तो लो लेकिन नोट्स भी बनाओ। चलिए टाउ <clears throat> नेक्स्ट है टाइप ऑफ डिसलेरेशन। चलिए इसको सीखने के लिए एक काम करते हैं, एक तरफ हम लिख लेते हैं यहाँ पे टाइप लिख लेते हैं, टेबल बनाएँगे, दूसरी तरफ लिख लेते हैं पैथोलॉजिकल कंडीशन, और यहाँ पे उसका इंपॉर्टेंस क्या है कि, या हम लिख लेते हैं पैथोलॉजिकल कंडीशन की जगह कंडीशन लिख लेते हैं, क्योंकि कुछ कंडीशन नॉर्मल भी होती हैं जिसमें ये देखने को मिल सकता है। So condition in which deceleration is seen. तो क्वेश्चन ये और ये दोनों को कोरिलेट करके देगा, या टाइप लिखेगा और ऐसे देगा कि कौन सी कंडीशन में देखने को मिलती है। चलिए, डिसेलरेशन के समय हम क्या करेंगे, स्पेशली प्रोसीजर क्या है, देखो हमने यहां पर ये बेल्ट लगा दिया एंड अब मॉनिटरिंग पे रख देंगे। नॉर्मली मॉनिटरिंग करेंगे अगेन 20 मिनट्स। चलो, सो इस ड्यूरेशन में क्या देखेंगे, ये वाला जो पार्ट है वो इंफॉर्मेशन देगा कि यूट्रस कॉन्ट्रैक्शन कर रहा है, और ये वाला जो ट्रांसड्यूसर है वो बताएगा कि कोई वेरिएशन है क्या फीटल हार्ट रेट में। इन दोनों में हमें कोरिलेशन देखना है। ये वाली जो ग्राफ चलेगी this indicate for the uterine contraction, और ये वाली जो ग्राफ दिखेगी this is for the heart rate. दोनों में रिलेशन देखना है। अब रिलेशन देखने के लिए हम क्या करते हैं, अगेन हमारी टेबल पे चलते हैं। सबसे पहले जो टाइप है उसको हम बोलते हैं early deceleration. The first is early deceleration. Early deceleration का मतलब क्या है, देखो एक तरफ हमने मान लीजिए दिस इज द ग्राफ, ये अपना ग्राफ पेपर है, नीचे हम मान लेते हैं uterine contraction, so this is the uterine contraction, uterine contraction, and ऊपर बनाते हैं हम लोग हार्ट रेट।
सो अर्ली डिसेलरेशन का क्या मतलब है? देखो जैसे ही ये वाला पॉइंट क्या बता रहा है हमें, ये बता रहा है कि अब यहां से यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन होना स्टार्ट हो गए और ये यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन पीक पे आ गए, एंड then अब uterine contraction after peak goes again relax state. समझ में आ रहा है? चलो अब देखो, this is the fetal heart rate. इसमें क्या है, यहां पे क्या था, मान लीजिए कि हार्ट रेट 130 चल रहा था फीटस का, लेकिन जैसे ही यहां पे देखो, जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन होना स्टार्ट हुआ, यहां पे यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन ऊपर चढ़ रहा है, पीक पे जा रहा है, ऐसे ही हार्ट रेट कम होना स्टार्ट हुआ, कम होना स्टार्ट हुआ, कम होना स्टार्ट हुआ, और this is the maximum decrease in heart rate. कब? जब मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्शन ऑफ यूट्रस। अच्छा, ये हार्ट रेट कम होना कब स्टार्ट हुआ था? जब कॉन्ट्रैक्शन होना स्टार्ट हुआ था। तो अर्ली डेसिलरेशन का मतलब है जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुए वैसे ही हार्ट रेट कम होना स्टार्ट हो गए। इस कंडीशन को हम कहते हैं अर्ली डिसेलरेशन। अब इसमें तीनों फेज याद कर लीजिए। जब जब भी यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुआ तब तब हार्ट रेट कम होना स्टार्ट हुआ, एक पैरामीटर। जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन पीक पे गया तब पीक पे कम हो गया था, जैसे 15 कम होना था तो 15 बीट कौन से टाइम कम हुआ? जिस समय पीक यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन हुआ। बल्कि मान लीजिए 130 हार्ट रेट था पहले, पर 130 से 129, 125, 120, अब 115 कब आया? जब यूटेराइन पीक पे कॉन्ट्रैक्ट हुआ। इसका मतलब जब जब भी यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन पीक पे जा रहा था तब पीक डाउन हो रहा था हार्ट रेट का। अगेन जब यूटेराइन रिलैक्स होना स्टार्ट हुआ तो हमारा हार्ट रेट वापस बढ़ना स्टार्ट हो गया। जब कंप्लीट रिलैक्स हुआ तो हमारा नॉर्मल बेसलाइन पे आ गया। इसका मतलब इसने हर पैरामीटर को फॉलो किया है। जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन होना स्टार्ट हुआ तो कम होना स्टार्ट हो गया, जब ये पीक पे आया तो ये भी पीक पे डिक्रीज हो गया, एंड इसमें भी जब रिलैक्स हुआ तो ये वापस से अपनी नॉर्मल बेसलाइन गेन कर लिया। इसमें भी सेम कंडीशन है। तो ये ग्राफ सारे के सारे इंडिकेट कर रहे हैं कि this is called as early deceleration. अब ये किसमें देखने को मिलती है? जब भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना दिया मैंने, जब भी फीटल हेड कंप्रेस होगा, हेड कंप्रेशन, जब भी फीटल हेड कंप्रेस होगा तो उस कंडीशन में अर्ली डिसलरेशन देखने को मिलता है। अच्छा, हेड कब कंप्रेस होगा? नॉर्मली क्या होता है, देखो नॉर्मली मान लीजिए दिस इज द यूट्रस और इसमें क्या लेटा हुआ है, फीटस। तो ऊपर से यूट्रस क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट। जब यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो वॉल्यूम ऑफ द यूट्रस कम होगा, कम होगा तो वो फीटस को नीचे जाकर के प्रेस करेगा, ऐसे प्रेस करेगा तो फीटस हेड पेल्विस में आकर के धक्का खाएगा एंड जिसकी वजह से फीटल हेड कंप्रेस हो जाएगा। तो अर्ली डिसलरेशन देखने को मिलता है ड्यूरिंग द लेबर, नॉर्मल अवस्था में ये मिल सकता है, यहां पर कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन नहीं है। लेकिन प्रोलोंग टाइम तक यदि हेड कंप्रेस हो रहा है, इसका मतलब हमें इमीडिएटली क्या करना है कि कोई ना कोई कारण ढूंढना है। लेट टाइम तक यदि हेड कंप्रेस हो रहा है, हो सकता है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा आ रहे हो, फोर्सफुली ज्यादा आ रहे हो, है ना, एटोनिक यूट्रस हो सकता है। तो उस कंडीशन में लगातार कॉन्ट्रैक्शन बने रहेंगे, जिसके कारण लगातार हेड पे प्रेशर पड़ता रहेगा एंड रिपीटेडली अर्ली डिसलरेशन आता रहेगा। बट नॉर्मली एक ही चीज याद रखना है, early deceleration seen in the head compression. इसके लिए हमें क्या करना है, कोई चिंता की बात नहीं है, can be seen during labour, can be seen during labour and it indicate any physiological state. So no need to any intervention, no worry, कोई चिंता की बात नहीं है। अर्ली डिसलरेशन में तीनों याद रखना है, as contraction start to the uterus, as fetal heart rate start to decrease. चलिए नेक्स्ट है the second is late deceleration. The first is early deceleration and the second is late deceleration. इसमें देखो क्या है, again it represent to the graph paper. इसमें भी दो चीजें हैं, यहां पर है फीटल हार्ट रेट एंड नीचे है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन। सो देखो यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को हम फिर से बनाते हैं, this is the uterine contraction. चलो अब देखो यहां पे अब दोनों में कुछ अंतर नजर आ रहा है क्या? What is the difference between this diagram and this diagram? Sir हाँ देखो, इसमें यहां पे यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन पीक पे आ रहा है और तब यहां पे डिसेलरेशन स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब लेट नाम से ही पता चल रहा है ये क्या है, लेट यानी बाद में डिसेलरेशन हो रहा है। बाद में होने का मतलब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो चुका है, uterine contraction goes to peak and तब जाकर जब कॉन्ट्रैक्शन पीक पे पहुंच गया तब हार्ट रेट कम होना स्टार्ट हुआ है। इस कंडीशन को हम बोलते हैं लेट डिसलेरेशन। अर्ली और लेट में क्या अंतर है? ये start with the uterine contraction and this start कब? जब पीक पे पहुंच गया था यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन तब जाकर के ये स्टार्ट हुआ है। इसका मतलब ये तो थोड़ा सा फ्लक्चुएशंस में ही देखने को मिलता रहा, लेकिन इसमें जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन पीक पे पहुंचा तो बच्चे की टॉलरेंस पावर खत्म हो गई, बोले यार अब तो मैं मर ही जाऊंगा। Then उसके पास में पता चला कि भैया कंडीशन तो बहुत सीरियस है and this condition is known as late deceleration. Specially किस में देखने को मिलता है? जब कोई समस्या हो यूट्रस में, तो यूट्रस के जब पीक कॉन्ट्रैक्शन होंगे तब वो ब्लड सप्लाई को सीज कर देगा। This is called as uteroplacental insufficiency. जब यूट्रस में कोई खराबी हो उसकी वजह से ब्लड सप्लाई फीटस को ना जा रही हो, and this is called as uteroplacental insufficiency. Uteroplacental insufficiency. जितने भी टाइप के डिसलीरेशन हैं, तीन टाइप के होते हैं, अर्ली, लेट एंड वेरिएंट, उनमें सबसे कॉमन यही होता है, it is most common type. चलिए, यूटेरोप्लेसेंटल इंसफिशियंसी का मतलब क्या हुआ? ब्लड सप्लाई कम होगी, blood supply to foetus decrease. Foetus के द्वारा जो सप्लाई की जाने वाली थी ब्लड सप्लाई, वो आ, फीटस को जो ब्लड सप्लाई की जाने वाली थी वो कम हो गई। अच्छा, ये किसको इंडिकेट करता है? कुछ न कुछ pathological condition, and it is worst scenario. Basically सबसे खतरनाक वाला डिसलेरेशन यही होता है, वर्स्ट type of deceleration. यदि ठीक नहीं किया गया तो फीटस की डेथ हो सकती है, फीटस को ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी। इनको डिफाइन कैसे करोगे आप लोग, अपनी लैंग्वेज में ही भले ही लिख लेना। इसमें जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन पीक पे पहुँचते हैं then after start to decelerate, तब हार्ट रेट कम होना स्टार्ट होती है। मैं भी टेस्ट में क्वेश्चन डालूँगा बना करके कि कोई प्रेग्नेंट फीमेल जिसका सीटीजी मॉनिटरिंग चल रहा है, जब उसके पीक यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होते हैं देन हार्ट रेट कम होना स्टार्ट होती है। This condition is specially seen in uteroplacental insufficiency. चलो, द थर्ड इज वेरिएबल, तीसरा है, इसको हम यहां लिख लेंगे, this is called as variable deceleration. अब वेरिएबल डिसलेरेशन में क्या होता है, देखो यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को तो हम बना देते हैं एक बार, this is the uterine contraction. Variable का बेसिक मतलब क्या है, जिसमें यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन के साथ में फीटल हार्ट रेट कहीं पे भी मैच नहीं कर रही है, कहीं पे भी वेरी कर जाए। जैसे हो सकता है जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो उससे पहले ही वो डिसली-, डिसली-, आ, डिसलीरेट हो जाए, देन हो सकता है जब वो पीक पे जाए तब डिसलीरेट हो जाए, या बिना कॉन्ट्रैक्शन के ही डिसलीरेट हो जाए, या तो मतलब दोनों के बीच में कोई रिलेशन देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि हार्ट, अ, जो कॉन्ट्रैक्शंस है उसको फॉलो नहीं करेगी फीटल हार्ट रेट। यहां पे हो गया, इसका मतलब fetal heart rate and uterine contraction एक दूसरे को फॉलो नहीं कर रहे हैं। No relationship between uterine contraction and fetal heart rate, there is no relationship between both these. इसको हम कहते हैं वेरिएबल डिसलेरेशन। और ये देखने को मिलता है कोड कंप्रेस में, डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है एम्स दिल्ली 2017, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये लो 2017 में क्वेश्चन पूछा था, variable deceleration seen in which of the following condition. यार ये एमसीक्यूज के बॉक्स से उठाए हुए डायरेक्ट टॉपिक हैं, कोई किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, सीधे नोट्स में से छपेंगे, डायरेक्ट एमसीक्यूज हैं, very very important. Cord compression या कॉर्ड कंप्रेशन में कौन से टाइप का डिसलेरेशन देखने को मिलता है, एंड दिस इज, हाँ दूसरा है यदि कॉर्ड प्रोलैप्स हो जाए तब भी कॉर्ड कंप्रेस होना है, और तब भी कॉर्ड कंप्रेस होना है तो कौन सा वेरिएबल डिसलरेशन दिखेगा? वेरिएबल। क्या करेंगे? Specially it is again pathological kind of indication. यदि डिसलेरेट वेरिएबल डिसलरेशन देखने को मिल रहा है, कॉर्ड कंप्रेशन में है, इसका मतलब फीमेल को हम कौन सी पोजीशन देंगे? या तो जेनुपेक्टोरल या तो रिवर्स ट्रांस ट्रेंडलनबर्ग। फिट ये लेगेंड, लेगेंड को ऊपर कर देंगे। So again indicate pathological condition. So इनको कैसे याद रखोगे? देखो L U P that is late किस में देखने को मिलता है? Utero placental circulation. E H C and that is early देखने को मिलता है हेड कंप्रेशन में। ये न्यूमोनिक बनाने की कोशिश कर रहा हूं। And this is V C, C means cord compress. So तीनों कंडीशन को याद रखना है, कैसे भी एग्जामिनर पूछ सकता है, तीनों की तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एमसीक्यूज आते हैं, याद रखना ही रखना है। चलिए साहब, so overall what are the abnormal finding. यदि एनएसटी और सीटीजी दोनों को मिला दिया जाए तो क्या-क्या एबनॉर्मल फाइंडिंग है? सबसे पहले फीटल हार्ट रेट एबनॉर्मल थी, किस में देख रहे थे? एनएसटी में। सेकंड नंबर पे किस में एबनॉर्मलिटी थी? बीट टू बीट वेरिएबिलिटी, दो टाइप से थी, आइदर एब्सेंट हो जाए और द साइनोसोइडल पैटर्न देखने को मिले। बस ये पूरा हो गया, इससे आगे ज्यादा लाइन मत खींचना। चलिए, दोनों ही कंडीशन हमने डिस्कस किया था, आइदर हाइपोक्सिया और द सीवियर एनीमिया। तीसरी कंडीशन हमने देखा था एसिलरेशन नहीं हो रहा है, कितनी देर में? 40 मिनट में। Then go with the screening test. चलो, और इसमें हमने क्या देखा है? द फोर्थ इज डिसलरेशन। डिसलरेशन कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। कौन कौन से? Early, late and variable. Early मतलब जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा then fetal heart rate start to decrease. किसमें देखने को मिलता है? हेड कंप्रेशन में। कुछ करना है क्या? नहीं। सीन इन लेबर स्टेट। तो आपको यदि ऐसा क्वेश्चन बनाने को, अ, मिल जाए, या तो क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिले कि कोई फीमेल, कोई प्रेग्नेंट फीमेल जो इन लेबर, लेबर स्टेट में है, है ना, और जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो रहे हैं उसकी फीटल हार्ट रेट पहले थी previously the fetal heart rate is 150 beat per minute, but जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुआ इसका मतलब है कि उसकी हार्ट रेट 135 बीट पर मिनट हो गई, रिमेन फॉर 10 सेकेंड।
एंड जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन गेट रिलैक्स तो वापस से 150 चली गई। अब बताओ what are the findings, finding बताओ। To take any intervention like stop the oxytocins, give the left lateral position to the female. The third is, option दे देता हूं क्या करेंगे हम लोग। The first is normal finding, the second is start the inform to physician, the third is stop the oxytocins, and fourth change the position. You just tell me the answer. वापस बता रहा हूं, एक फीमेल जो लेबर में है उसकी फीटल मॉनिटरिंग 150 चल रही थी, जैसे ही यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन आया तो उसकी हार्ट रेट 135 हो गई, remain for five sec-, five to ten second. Then a nurse what should be do next? It is normal finding, B inform to physician, C stop oxytocins, and D give the left lateral position to the female. And the answer is, मैंने बोला है ना ड्यूरिंग लेबर डिसेलिब्रेट हो रहा है, इसका मतलब हेड कंप्रेशन की वजह से है, there is nothing to worry and it is normal finding. बताओ ऐसे क्वेश्चन दे दिए जाएँ तो सही करेंगे गलत करेंगे? सही कर देंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक छोटी सी चीज और याद रखना है, यदि आपको पूछ लिया जाए what is the meaning of CTG और स्ट्रेस कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट और सीएसटी कॉन्ट्रैक्शन स्ट्रेस टेस्ट, यदि इनकी फाइंडिंग दे दी जाए और इनकी फाइंडिंग में सीटीजी एब्सेंट और या तो सीएसटी एब्सेंट या तो निगेटिव और सीटीजी या तो सीएसटी पॉजिटिव, ये फाइंडिंग दे दी जाए, इसका मतलब क्या याद रखोगे? हमेशा नॉर्मल सीटीजी नेगेटिव रहता है, नेगेटिव रहने का मतलब उसमें डिसेलिब्रेट देखने को नहीं मिल रहा है, और पॉजिटिव का मतलब उसमें डिसेलिब्रेशन देखने को मिल रहा है। सो फाइंडिंग इसके अंदर नो डिसेलिरेशन और early deceleration and it indicate deceleration, specially कौन सा वाला, लेट या तो वेरिएबल।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो लाइन है अपनी सॉन्डर्स में लिखी हुई है, बाकी अपने नोट्स पढ़ना है, कहीं से कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, मोर देन सफिशियंट है। कोई सिंगल बुक ओबीजी की कहीं से भी कुछ भी नहीं पढ़ने की जरूरत है यदि अपने नोट्स आपने अच्छे से पढ़े तो। तो ये कहानी खत्म हुई। अब हम बात करते हैं non reassuring fetal heart rate pattern कैसा होता है। हाँ
सर जो आपने क्वेश्चन पूछा था अगर दस सेकंड से ज़्यादा अगर पंद्रह सेकंड दे दो।
हाँ, 15 सेकंड दे दे तब भी नॉर्मल है,
बहुत
मोर देन 15 सेकंड दे दे, लेकिन हार्ट रेट की वेरिएबिलिटी क्या है, heart rate within 15 beats per minute. इनका कहना है कि सर यदि ड्यूरेशन ज्यादा दे दिया जाए तो वो ऑब्वियसली इंडिकेट करेगा डिसेलिब्रेशन को, it is indicate the pathological condition. यदि ड्यूरेशन बहुत ही ज्यादा दे रखा है then immediately inform to the physician, है ना। बट ऐसे क्वेश्चन जो नॉर्मल रेंज वाले होते हैं उसमें बहुत ज्यादा चांस होते हैं कि विथ बाउंड्रीज क्वेश्चन दिया जाए। यदि आपका कहना है कि ड्यूरेशन बढ़ा देगा तो कोई ना कोई पैथोलॉजिकल फाइंडिंग वो क्वेश्चन में पहले ही डाल देगा। जैसे एक कोड कंप्रेस हो गया है, उस केस में उसकी हार्ट रेट कम हो गई है, उस केस में उसकी हार्ट रेट लॉन्ग टाइम तक कम है, तो वो मल्टीपल फाइंडिंग देगा ताकि हमारे को समझ में आ जाए क्वेश्चन। कभी भी ऐस, आज तक के किसी भी नर्सिंग इतिहास में कंफ्यूजिंग पेपर बनाता ही नहीं है। सिंपल पर्सन बताता है, यदि बच्चे ने अच्छे से बेसिक पढ़ रखा है ना तो इमीडिएटली 2 या 3 वर्ड से क्वेश्चन आराम से निकल जाता है। क्वेश्चन तब लफड़ा आता है जब ऑप्शन वो मांगे A B C D E F और उसमें 2 या 3 ऑप्शन मांग ले, तब ऐसे क्वेश्चन को अपन बोलते हैं कंफ्यूजिंग क्वेश्चन। बाकी तो 90% क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो यदि हमने अच्छे से पढ़ रखे तो डायरेक्ट आ ही जाएँगे। चलिए चलो अब हम बात करते हैं यदि नॉन रीएश्योरिंग, इसी कंडीशन को देखो हम ये बोलते हैं this is the reassuring finding. इसी को देखो दूसरे नाम से भी बोल सकते हैं रीएश्योरिंग फाइंडिंग, ये भी लिख लो। इसी को हम रीएश्योरिंग फाइंडिंग भी बोलते हैं और इसको हम बोलते हैं नॉन रीएश्योरिंग फाइंडिंग। तो कोई एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चन आएगा तब तो देगा वो नेगेटिव और पॉजिटिव, और यदि इंडियन कल्चर से कोई क्वेश्चन आएगा, दत्ता जैसी बुक्स के से क्वेश्चन बनाएगा तो देगा assuring and non reassuring. Negative का मतलब भी पता होना चाहिए, रीएश्योरिंग का मतलब भी पता होना चाहिए, नॉन रीएश्योरिंग का मतलब भी पता होना चाहिए, पॉजिटिव का मतलब भी पता होना चाहिए। सो, यदि हमारे सामने पॉजिटिव सीटीजी या सीएसटी है या तो नॉन रीएश्योरिंग सीटीजी है तो कौन-कौन सी कंडीशन में हमें मिल सकती है और नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे। सो, चलिए नेक्स्ट है, पहले लिखते हैं जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बोला था, एबनॉर्मल फाइंडिंग इन सीटीजी। अभी थोड़ी देर पहले चार पांच चीज बोली थी ना, एबनॉर्मल क्या क्या मिलेगी बताओ। सीटीजी में क्या क्या असेस कर सकते हैं सर? हार्ट रेट असेस कर सकते हैं, beat to beat variability assess कर सकते हैं, इसके अलावा एसिलरेशन असेस कर सकते हैं और डिसलेरेशन स्टेट कर, असेस कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम इसमें एक कंडीशन फीटल हार्ट रेट की एबनॉर्मल कंडीशन में क्या देख सकते हैं, या तो ब्रेडिकार्डिया देख सकते हैं, ब्रेडी या तो टेकीकार्डिया देख सकते हैं। एंड दूसरा बीट टू बीट वेरिएबिलिटी, या तो फीटल हार्ट रेट एब्सेंट हो जाए और साइनोसोइडल पैटर्न मिले। यदि मैं एग्जामिनर हूं तो ये क्वेश्चन जरूर डाल दूं, sinusoidal pattern seen in which of the following condition, क्योंकि इसमें चार ऑप्शन है तो एक्सेप्ट करके ये क्वेश्चन दिया जा सकता है। यानी कि अब की बार जो संडे को टेस्ट होगा उसमें ये क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। और इसमें मैं ऐसे नहीं दूंगा, मैं दूंगा इमेज डाल करके। कैसे दूंगा? In the image which is the beat to beat variability showing which of the following condition और indicate which of the following condition accept करके ये क्वेश्चन मिलने वाला है। गलती करेगा उसको तो बख्शा नहीं जाएगा। चलिए इमेज बनाकर दे देंगे। चलो नेक्स्ट है the second is heart rate, fetal heart rate absent हो जाए, या इसी को कहते हैं absent acceleration. What you mean by absent acceleration? जब 40 मिनट में भी एसिलरेट ना करे, एसिलरेशन कितनी देर तक कर रहा था? 15 सेकंड तक। कितनी बीट कर रहा था? 15 बीट। तो 40 मिनट में भी यदि हम ना करें, फीटस एसिलरेट ना करे, it indicate absent acceleration. And the third is क्या क्या वेरिएबिलिटी मिलेगी? लेट या वेरिएबल डीसेलरेशन। अब आपका कोई भी टॉपिक या कोई भी question antenatal, uh, fetal wellbeing monitoring से रिलेटेड आ जाएगा तो आई एम डैम श्योर आप गलत नहीं करेंगे। चलो दीज आर द फाइंडिंग। अभी ये फाइंडिंग आई है तो अब मैं आपसे पूछूं सीटीजी इज नेगेटिव और पॉजिटिव?
सिटीज नेगेटिव और पॉजिटिव? फिर से बोलो, सिटीज नेगेटिव और पॉजिटिव? फिर से बोलो, सुनो कौन सा वाला, इज रीएश्योरिंग और non reassuring? Non reassuring indicate any pathological state या तो नॉर्मल स्टेट? अब बताओ आप क्या करोगे? इस फीमेल को कान में कहोगे तू सही है या गड़बड़ चल रहा है? गड़बड़ चल रहा है। You must notify the physician immediately. So अब यदि ऐसी फाइंडिंग आई है then what we do next? So next लिखेंगे फीमेल, कौन सी फीमेल? जो एक नहीं दो हैं, that is pregnant lady with non reassuring fetal heart rate pattern. अब दो चीज करेंगे इमीडिएटली नेक्स्ट, इसको ऐसे लिख लेते हैं, प्रायोरिटी में हम क्या करेंगे, then priority N U R S I N G action. What is the next priority action? इसकी लिखी जाने वाली हर लाइन इंपॉर्टेंट है, एक्सेप्ट करके दे देगा। सबसे पहले उस आदमी को सूचित करो जो ये इस फीमेल को देख रहा है, that is health care worker, inform to obstetrician, या तो सिंपल भाषा में डॉक्टर लिख देते हैं। The second is cause identify, जैसे हो सकता है कॉर्ड कंप्रेस हो, तुरंत फीमेल को चारों तरफ से देखना है कहीं कॉर्ड कंप्रेस तो नहीं है, immediately. And then stop oxytocin. क्यों ऑक्सीटोसिन को बंद कर रहे हैं? कॉन्ट्रैक्शन रुक जाए, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन के साथ ही तो ऐसा हो रहा है। Then अच्छा कॉन्ट्रैक्शन किया, फिर हो सकता है पोजीशन में भी गड़बड़ हो, सुपाइन या तो लेफ्ट राइट लेटरल ले रखी हो, देन पोजीशन चेंज करेंगे, रीपोजिशन कौन सी देंगे?
लेफ्ट लेटरल। और यदि और कॉर्ड कंप्रेस है तो कितनी बार पूछा हुआ है ये लाइन, दिल्ली AIIMS का तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। कॉर्ड कंप्रेस है देन ट्रेंडलनबर्ग। देन डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए पांचवा आईवी फ्लूइड देना स्टार्ट कर देंगे। देन अब भी यदि नहीं रुक रहा है तो go immediately for the caesarean section. Then obstetrician क्या करेगी, फीटस को बचाने के लिए इमीडिएटली एब्डोमिन पे इंसिजन लगा करके lower abdomen, upper abdomen and immediately foetus को बाहर निकाल लेंगे। एंड देन डू, अब हम तो करेंगे नहीं, डॉक्टर डू सिजेरियन सेक्शन। चलिए, this is the priority nursing action associated with non reassuring और the positive CTG. Line by line, very very important. तो कब कब करना है सिजेरियन सेक्शन? यदि साइनोसॉइडल पैटर्न मिले तब भी, यदि एब्सेंट एसिलरेशन मिले तब भी, एसिलरेशन मिले तो उसकी फाइंडिंग निकालनी है, और यदि लेट या वेरिएबल डिसेलरेशन मिले तब भी हमें ये करना है, या तो ब्रेडिकार्डिया मिले तब भी हमें ये करना है। स्पेशली एब्सेंस, अ, ऑफ एसिलरेशन के केस में हम फर्दर इवेलुएट करते हैं, वेट करते हैं कि आगे का कारण क्या निकले और उसके बाद ही डिसाइड करते हैं। तो ideal, uh, choice for the antenatal fetal monitoring for caesarean section, कौन-कौन सी ऐसी कंडीशन है जहां सिजेरियन सेक्शन किया जा सकता है? सबसे पहले ब्रेडिकार्डिया, दूसरे नंबर पे साइनोसॉइडल पैटर्न, तीसरे नंबर पे लेट या वेरिएबल डिसेलरेशन। इन कंडीशंस में हम सिजेरियन सेक्शन कर सकते हैं। चलिए साहब, अब इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, you just do some question. What is this? Identify the image. ये इस बार टेस्ट में भी मिलने वाली है, यदि वहां पे नहीं दिख रहा है तो मैं बता देता हूं। दिस इज द एक pattern of heart rate. What is this? देखो यहां 150 है और यहां 120 है। 150 से 120 के बीच में फिक्स रेंज में वेरी कर रही है। इस पैटर्न को हम क्या बोलते हैं? Very good. So it indicate the fetal heart rate as showing sinusoidal pattern.
This is the sinusoidal pattern. Image based question में पहले नंबर पे। चलिए ओके, आगे बढ़ते हैं। एंड दूसरा सिर्फ आपसे पूछा जाए दिस फाइंडिंग, अगेन इसमें मैं एक बाउंड्री बनाकर पूछूं आप लोगों को, ये मैंने बाउंड्री बना के पूछा है। एंड एक ये कंडीशन है, यदि ये पेपर दे दिया जाए आपको और पूछे कि दिस फाइंडिंग इज एनएसटी और सीटीजी, ये जो ग्राफ दे रखा है this is the NST graph या तो सीटीजी ग्राफ, कैसे पता चला? यहां पर यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन है और यहां पर फीटल हार्ट रेट। देखो इस पे लिखा है प्रेशर 100 M M H G, 80 M M H G, 60 M M H G, 40। तो जब ऐसे लिखे ना 10, 20, 40, ये होता है एम एम एच जी में यूटेराइन प्रेशर। मैं पढ़ाऊंगा यूटेराइन प्रेशर कितना होता है during first, first stage of labour, जब ट्रू, अ, लेबर पेन चलते हैं यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस कितने होते हैं, तो हम पढ़ेंगे। इस तरफ तो यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन है और इस तरफ क्या दे रखा है स्पेशली हमारा 30, 60, 90, 120, 160, 140, 160, 180, 200, these are the heart rate. तो दो ग्राफ, एक ग्राफ में दो लाइन दिखा रखे हैं and this is the CTG graph. चलिए एक और लेते हैं, व्हाट इज दिस। चलिए आ, थोड़ा सा मैं इसको डिवाइड कर दूं। अरे यार बदमाशी मत कर भैया, हम्म। इसको मैं डिवाइड कर दूं। देखो मत, आंखें बंद कर लो थोड़ी देर तक, हाँ बदमाशी मत करो। देखो अब तो मजा ही खत्म हो गया। अच्छा बताओ what is this? This is the uterine contraction और what is this? Fetal heart rate. दोनों में क्या सिमिलरिटी है? जब कॉन्ट्रैक्शन होना स्टार्ट हुआ तब हार्ट रेट कम हुआ, पीक पे गया, जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन रिलीव हुआ, रिलैक्स हुआ तो वापस नॉर्मल हो गया। दिस इज कॉल्ड एज, इसको हटा देते हैं, दिस इज कॉल्ड एज, अब यहां कुछ नहीं लिखा हुआ है। चलिए दूसरा बताओ, दूसरे ग्राफ में जब पीक पे गया तो ये कॉन्ट्रैक्शन, जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन पीक पे गया तो यहाँ पे डीसेलिब्रेट होना स्टार्ट हुआ था, जब रिलीव हो गया तो ये पीक पे गया था, एंड देन जब नेक्स्ट हो सकता है कॉन्ट्रैक्शन आए तब तक ये नॉर्मल हो गया। एंड इसलिए इसको हमने कहा लेट डिसलिरेशन। बताओ व्हाट इज दिस? इसमें तो कुछ पता ही नहीं चल रहा है। देखो यहीं पे दो बार फ्लक्चुएट कर गया, यहाँ पे हो सकता है 130 था यहाँ पे, फिर ये 120 पे आया, देन वापस 125 पे गया और फिर 120 पे आ गया। तो एक यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन में ही दो बार फ्लक्चुएट कर गया। इसका मतलब ये रिलेशनशिप नहीं बिठा पा रहा है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन और फीटल हार्ट रेट के साथ में, and this is called as. अब मेरा जो पर्सन होगा वो बहुत खतरनाक होगा। इस बोर्ड पे जो भी इमेज दिख रही है इसमें मैंने ए बी सी लगा दिया, तो कौन कौन सी image indicate non reassuring pattern of the CTG? कौन सी? यार तुम लोगों को भी इतना समझ में आ रहा है, मतलब तुम पहले से इंटेलिजेंट थे या अभी हुए हो? सर पहले से इंटेलिजेंट थे, लेकिन आज तक कभी घमंड नहीं किए। जब आखिरी लाइन में बैठे हुए बच्चे को इतना अच्छा समझ में आ जाए, इसका मतलब तो ये क्लास सुपर हिट हो गई। इतना खतरनाक टॉपिक है, गाई ऑब्स्टेट्रिक्स का सबसे डिफिकल्ट टॉपिक में से एक है, और यदि ये समझ में आ गया इसका मतलब सब समझ में आ गया। One of the toughest topic, बहुत कम बच्चे ये पता कर पाते हैं what is the meaning of early deceleration, what is the meaning of late deceleration and what is the meaning of variable deceleration. समझ में ही नहीं आता आधे को तो, और आप सबको समझ में आ गया। इसका मतलब तो तुम इंटेलिजेंट पहले से ही थे भैया, लेकिन तुम लोगों ने घमंड नहीं किया। चलो जब घमंड किया ही नहीं तो ये क्वेश्चन भी कर दो। चलिए, so we have to move on the MCQ. चलो जब हमारा पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा तब हम देखेंगे ऐसे एमसीक्यूज की, लेकिन बीच में ये टपक पड़ा। एक नर्स जी हैं जो भारत में रहते हैं और उन्होंने एक टेस्ट किया, दिस इज एनएसटी, ठीक है, किसका? माता जी का, जिन्होंने अभी प्रेगनेंसी बियर कर रखी है, और रिव्यू किया fetal monitoring, fetal heart rate को रिव्यू किया विथ स्ट्रिप। चलो उसके बाद नर्स जी ने इंटरप्रेट किया कि जो टेस्ट आ रहा है दिस इज रिएक्टिव। सो अब ये पूछना चाह रहे हैं कि भैया आप गुड़ गोबर मत करो इस पर्सन का, एक छोटा सा वर्ड मुझे बता दो कि जब भी एनएसटी रिएक्टिव होता है तो उसका मतलब क्या होता है, and understand that this indicate. तो इसमें ऑप्शन क्या-क्या दिया है इन्होंने, normal finding, Abnormal finding, need for further evaluation and that finding on the monitor were difficult to interpret. इसका मतलब कि ये तो मुझे समझ में ही नहीं आ रहा, आला बचन आपका ने सूखा बचन कोई के बाप का, इसका मतलब है तो ये तो मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो मतलब बताओ समझ में तो आना था ना, पढ़ाने के बाद समझ में, तो इसको तो बोले लगाओ इसके रेपट और काट दो, इसका रियलिटी से कोई रिलेशन नहीं है। नीड फॉर फर्दर इवोल्यूशन। अब देखो आपको ये तीनों कंफ्यूज करेंगे एक वर्ड पे, यदि एनएसटी का मतलब आपको समझ में आ गया व्हाट इज रिएक्टिव और नॉन रिएक्टिव, उसी के बेसिस पे ये तीनों फाइंडिंग सोल्व होगी। देखो ये दोनों तो बहन भाई है, एबनॉर्मल होगा तभी तो हम फर्दर इवैल्यूएट करेंगे, तो दोनों ऑप्शन साथ आने चाहिए, तो दोनों ऑप्शन तो साथ आ ही नहीं सकते क्योंकि एक ही ऑप्शन मांगेगा। इसलिए कंफ्यूजन यदि थोड़े भी बच्चे को डाउट है नहीं आ रहा तब भी इन दोनों को काट देगा। क्यों? क्योंकि दोनों तो सेम ही है ना, एबनॉर्मल हुआ तभी तो फर्दर इवैल्यूएट करेगा। तो बोले इसके भी रैपिड मारो, मुझे बावड़ा बना रहा है। अब बताओ करेक्ट आंसर क्या है? नॉर्मल फाइंडिंग। यदि नॉन रीएश्योरिंग होता, सॉरी, यदि नॉन रिएक्टिव होता, इसका मतलब एबनॉर्मल था, तो एबनॉर्मल था मतलब फर्दर इवैल्यूएट, तो दोनों ऑप्शन नहीं डाल सकता ना, तो मतलब पर्सन ऑप्शन ही कैसे बेवकूफ बना रहा है। तो चलिए, so it is the normal. Clear है कहानी? चलिए, ये कॉपी किया हुआ है, सोंडर्स में दे रखा है डायरेक्ट। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं। अब की बार again we have to do non stress test. NST कर रहे हैं on patient who is pregnant and the result of the test indicate, अब की बार इसने दे ही दिया भैया, लिख ही दिया नॉन रिएक्टिव, यानी कि आपको पता है रिएक्टिव का क्या मतलब है, नॉन रिएक्टिव का क्या मतलब है। Physician prescribe a C T C S T, क्या मतलब हुआ? आइदर इसको सी एस टी कह दीजिए, उसको तो सी टी जी कह दीजिए। क्यों? To rule out any deceleration and result are document as negative. अब मैंने थोड़ी देर पहले क्या बताया था, दोनों का मतलब एक ही है, either you just say the CST कह दो या तो सीटीजी कह दो, एक ही मतलब है। इसका मतलब सीटीजी करते समय हम यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को स्टिमुलेट करते हैं, और कैसे कर सकते हैं? Either we just administer the oxytocin, और दूसरा है we just stimulate the oxytocin receptor, जो कहां पे होते हैं? निप्पल ऑफ द ब्रेस्ट पे होते हैं। तो निप्पल ऑफ द ब्रेस्ट को रब किया जा सकता है या तो ऑक्सीटोसिन देकर के यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को स्टिमुलेट किया जा सकता है। तो हमने ये टेस्ट कर लिया, इसमें जो कंडीशन आई दैट इज नॉन रिएक्टिव। अब हमें ये पता करना है कि इस नॉन रिएक्टिव वर्ड का मतलब क्या है, और द निगेटिव वर्ड का मतलब क्या है? Nurse interpret the finding of CTG as indicate. अभी मेरी जो टेबल मैंने बनवाई थी उसको बताओ, what are the meaning. Non reactive कह दो, नॉन रीअश्योरिंग कह दो, निगेटिव कह दो, तब तो कंफ्यूज हो गया। अब देखो मैंने ये बताया था, यहां पर मारो एनएसटी को नॉन रीअश्योरिंग, एनएसटी को नॉन रीअश्योरिंग। पहले हमने एनएसटी को एनएसटी किया तो नॉन रीअश्योरिंग किया, एनएसटी गड़बड़ आ रही है तो हम क्या करते हैं, go with further screening test. हमने क्या किया, सीटीजी किया और द सीएसटी किया, और सीएसटी में टेस्ट कैसा मिल रहा है, negative. So what is the meaning of negative? Normal finding होगी या abnormal? So the test should be normal again. ये जो टेबल बना रखी है उसको फॉलो करो ना। मैंने क्या लिखा रखा था, पॉजिटिव फाइंडिंग या तो नॉन रीअश्योरिंग, एक ही बात है। निगेटिव फाइंडिंग या तो रीअश्योरिंग, यानी अब हमें कोई डाउट नहीं है। सो, इस केस में हम कहेंगे पहले उसने एनएसटी करवाया, एनएसटी में एबनॉर्मलिटी मिली तो उसको लिख दिया गया सीएसटी कराओ, सीएसटी में उसको कोई भी नुकसान नहीं है, निगेटिव है सीएसटी, इसका मतलब it indicate the normal finding. चलिए अब देखो इन तीनों का मतलब भी एक ही है। एबनॉर्मल फाइंडिंग, एबनॉर्मल फाइंडिंग है तो गो विथ सिजेरियन सेक्शन, और high risk of fetal demise, तो ये भी तो अब high risk of fetal demise कह दीजिए या एबनॉर्मल फाइंडिंग कह दीजिए, दोनों एक ही हैं। और जब दोनों एक ही हैं तो हमें सिजेरियन सेक्शन के लिए जाना चाहिए। इसका मतलब ये तीनों इंडिकेट कर रही है किसको, पॉजिटिव फाइंडिंग को। यदि टेस्ट पॉजिटिव है तो these are the three possibility. Clear है कहानी? चलिए, so now move on the next diagnostic test. अभी तक हमने स्क्रीनिंग टेस्ट कंप्लीट कर लिए। सो कौन कौन से टेस्ट किए? The first is fetal movement और the kick count, the second is NST and the finding of the NST, the third is CTG या तो सीएसटी। कई बार इस सीएसटी को एग्जामिनर ऐसे पूछ लेता है कि स्पेशली कोई प्रेग्नेंट फीमेल है, उसका एनएसटी नॉन रीअश्योरिंग है, नॉन रीअश्योरिंग या तो नॉन रिएक्टिव, एक ही बात है। अब ऑब्स्टेट्रिशियन ने उसको सीटीजी लिख दिया, सीटीजी लिख दिया, then what the nurse to do, they just CTG लिख दिया, इसका मतलब क्या है कि अब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को स्टिमुलेट करना पड़ेगा, है ना। सीटीजी लिख दो या तो सीएसटी लिख दो, इसके लिए यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को स्टिमुलेट करेंगे। So what are the method to stimulate the uterine contraction, उसमें ऑप्शन दिए होंगे आपको to स्टार्ट ऑक्सीटोसिन, ये भी हम कर सकते हैं, एंड निप्पल रबिंग, तो ये भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि निप्पल्स पे भी ऑक्सीटोसिन के रिसेप्टर होते हैं, स्ट्रेच रिसेप्टर होते हैं, वो जाकर के हमारे हाइपोथैलेमस में स्टिमुलेशन दे देंगे पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई को, and they just release the more and more oxytocins from the posterior pituitary and they come into the circulation and आकर के यूट्रस पे बाइंड हो जाएंगे और कॉन्ट्रैक्शंस को बढ़ा देंगे। तो देखो ये तीन चार चीजें एक दूसरे से कोरिलेट है। अब मुझे नहीं लगता कि यहां से आपको कोई गड़बड़, गड़बड़ होने की संभावना है। कुछ गड़बड़ हो सकता है क्या? ना। एक जो टेबल आपको याद रखनी है वो कौन सी है, देखो अगेन मैं बार बार क्यों कर रहा हूं यार, बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। एक वर्ड आपको याद रखना है, निगेटिव लिख दो एक तरफ, पॉजिटिव लिख दो। सो निगेटिव का मतलब रीएश्योरिंग, रिगेटिव का मतलब रिएक्टिव। रिएक्टिव कब होगा? जब एनएसटी होगा। पॉजिटिव का मतलब नॉन रीएश्योरिंग या तो नॉन रिएक्टिव। समझ में आ गया? चलिए ये टेबल याद रखना है क्योंकि बहुत बेसिक क्वेश्चन है, सारा खेल एग्जामिनर यहीं से खत्म कर देता है, किस बच्चे को आ रहा है किस बच्चे को नहीं आ रहा है, यहीं से खेल खत्म कर देता है। सो ये बहुत बेसिक चीज है, आपको आना चाहिए यार। So this is all about the CTG. अब मान लीजिए एक और छोटा सा क्वेश्चन है, आपकी पोस्टिंग पीएचसी पे है, you are just posted in primary health centre. अब वहां पे ये सीटीजी मशीन होती है क्या? प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे सीटीजी मशीन नहीं होती। अब जब सीटीजी मशीन नहीं है then how you just evaluate the fetal heart rate, तब हमें यूज करना है स्टेथोस्कोप। तो यदि स्टेथोस्कोप का यूज करें तो कितनी देर में आपको फीटल हार्ट रेट चेक करनी है, इसके लिए हम टेबल बना लेते हैं। So if you are posted in, थोड़ा सा हेडिंग बना के लिख लेते हैं, if CTG machine is not available then detect fetal distress by stethoscope. तब हमें स्टेथ की मदद से फीटल हार्ट रेट मॉनिटरिंग करनी है। चलो, सो मान लीजिए कोई female first stage of labour में है, तो दो कैटेगरी बनाते हैं, वो फीमेल जिसको लो रिस्क है और वो फीमेल जिसको हाई रिस्क है।
चलो, एंड ऐसे ही लिख लेते हैं second stage of labour. So first stage में हर 30 मिनट पे, एवरी 30 मिनट्स में हमें ऐसी फीमेल जिसमें रिस्क की संभावना कम है, जैसे प्री एक्लेम्पसिया, एक्लेम्पसिया, हाइपरटेंशन, मोलार प्रेगने-, ये, अ, मल्टीपल प्रेगनेंसी, कोई कार्डियक डिजीज, एनीमिया कंडीशन, ये सब ना हो, कोई कोमोर्बिडिटी ना हो फीमेल को, रिस्क कम हो, उसमें हमें हर 30 मिनट पे फीटल हार्ट रेट चेक करनी है। एंड सेकंड स्टेज में हमें चेक करनी है एवरी 15 मिनट, एवरी 15 मिनट पे हमें चेक करनी है। चलो, लेकिन कोई हाई रिस्क रहे तो इसमें हमें every 15 minute in first stage and every 5 minute in second stage. ये अभी तक पूछा हुआ नहीं है, लेकिन उम्मीद करें तो पूछा जा सकता है। अब ये जो सीटीजी है ना, वो दो प्रकार से हम मॉनिटर कर सकते हैं। एक सीटीजी को हम बोलते हैं एक्सटर्नल सीटीजी मॉनिटरिंग और दूसरे को बोलते हैं internal CTG monitoring. So last word from the CTG, CTG can be monitor दो तरीके से। एक को we just say external fetal monitoring and another is internal fetal monitoring. ये वहन transducer put on female abdomen, बाहर से यदि हम मापे, और इसमें हम कहेंगे वहन transducer put on fetal scalp after rupture of membrane.
Rupture of membrane. So normally यदि हमने एब्डोमिन पे रखा, सीधा ही तार लिया और एब्डोमिन पे रख दिया, this is called as external fetal monitoring. और पर वेजाइनली मेम्ब्रेन को रप्चर करके इलेक्ट्रोड को हमने कहां लगा दिया, फीटस के स्काल्प पे, this is called as internal fetal monitoring. चलिए अब मैं एक छोटा सा वीडियो दिखाता हूं, उसमें यू जस्ट आइडेंटिफाई कि कौन से टाइप का मॉनिटरिंग है। बढ़ू आगे, चलिए you just see the video and identify कि ये कौन से टाइप का मॉनिटरिंग है। This is the nursing officer ji and this is transducer, है ना। व्हाट इज दिस? ये क्या कर रही है? डॉपलर से फीटल हार्ट मॉनिटरिंग कर रही है। ये क्यों मॉनिटरिंग कर रही है? ताकि पता चल जाए कि हमें एक जो इलेक्ट्रोड है और द ट्रांसड्यूसर है वो कहाँ प्लेस करना है। बैक ऑफ द फीटस पे करते हैं ना, तो स्पेशली fetal heart. And this is the, ये वाली जो लीड है कौन सी है? ये ट्रांसड्यूसर है फीटल हार्ट रेट के लिए और ये ट्रांसड्यूसर है यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन के लिए। कौन सा टेस्ट कर रहे हैं? सीटीजी। अब देखो एक छोटा सा यहां यदि आप देखोगे तो अब देखो ये एक अलग से वायर है, इसके हाथ में एक वायर है। इस वायर को पर वेजाइनली इंसर्ट करके यूट्रस की दीवार और फीटस के हेड के बीच में रख दिया जाता है। ये जो ट्रांसड्यूसर है ये क्या करता है? यूट्रस के प्रेशर को मॉनिटर करता है। जैसे ही मदर बियर डाउन इफेक्ट लगाएगी तो उस दौरान हमें ये देखना होता है कि कितना प्रेशर लग रहा है। नॉर्मली 100 एम एम एच जी से 120 एम एम एच जी तक लग सकता है, जिससे हमें क्या पता रहेगा कि कहीं यूटेराइन रप्चर की संभावना तो नहीं है। तो कॉम्प्लिकेशन ऑफ यूटेराइन रप्चर को मॉनिटर करने के लिए we just monitor the pressure of uterus. So this is all about CTG. Clear है कहानी? चलिए साहब, सो ये पूरी स्टोरी कंप्लीट हुई। Now move on next. अब यदि मान लीजिए सीटीजी की एबनॉर्मल फाइंडिंग आ जाए, सीटीजी आल्सो स्क्रीनिंग टेस्ट, तो सीटीजी की एबनॉर्मल फाइंडिंग आ जाए, then what is the confirmatory test to detect the fetal wellbeing. इसके लिए हम टेस्ट करते हैं and that is biophysical test. So biophysical test के लिए थोड़ा सा देख लेते हैं what is biophysical test.
So next is biophysical score. इसमें हम क्या करते हैं, कुछ पैरामीटर होते हैं उनको मॉनिटर करते हैं और उनके लिए स्कोरिंग दी जाती है। यदि पैरामीटर एबनॉर्मल है तो उसको जीरो स्कोर दिया जाता है और पैरामीटर नॉर्मल है तो उसको दो स्कोर दिया जाता है। सो, चलिए स्पेशली ये किया जाता है done with help of USG. So सबसे पहले done with help of USG, क्योंकि बहुत सारे पैरामीटर हम यूएसजी से ही पता कर सकते हैं, जैसे एमनियोटिक फ्लूइड है ना, जैसे फीटस की आइडल एटीट्यूड, फ्लेक्स है नहीं है, तो ये सब यूएसजी से ही पता कर सकते हैं। अच्छा अच्छा ड्यूरेशन कितना इस टेस्ट का, थर्टी मिनट तक कर सकते हैं, मतलब थर्टी मिनट तक हमें करना है। चलिए तीसरा है कितने पैरामीटर हैं इसमें, टोटल पाँच मॉनिटरिंग है। चलो स्कोर कितना है इसमें, स्कोर देते हैं, स्कोर को हम डिवाइड करते हैं दो पार्ट में, एक तरफ देते हैं दो और एक तरफ देते हैं जीरो। या तो जीरो मिलेगा या तो दो मिलेगा। दो का मतलब है when the parameter is normal और जीरो मिलेगा when the parameter is abnormal. तो दोनों कंडीशन है। If the parameter is abnormal indicate zero score, if the parameter is normal then score two. So बताओ टोटल इस पैरामीटर कितने हैं, पांच। एक पैरामीटर के लिए मैक्सिमम स्कोर कितना दे रहे हैं, दो। तो इस बायोफिजिकल स्कोर का टोटल स्कोर कितना हो जाएगा, ten. So the total score is, score is ten. अब हमें कितना स्कोर मिलेगा, चलो सो अब हम बात करते हैं पांच पैरामीटर और उनका scoring. Parameter of biophysical score. सबसे पहले एक न्यूमोनिक बनाते हैं इसका। जो इंटेलिजेंट बच्चे, जो अच्छे बच्चे होते हैं, जो टॉप रैंक निकालते हैं, वो हमेशा ब्रीफ नोट बनाते हैं। So toppers always make brief notes, उसी के बेसिस पे हम याद रखेंगे। Toppers always make brief notes.
यहाँ पे टी स्टैंड, ये जो टी वर्ड है वो लिया गया है मसल टोन से। टी स्टैंड फॉर पहला पैरामीटर है मसल टोन ऑफ फीटस। अब यदि फीटस की टोन अच्छी है इसका मतलब वो कंप्लीट फ्लेक्स पोजीशन में, इसका मतलब वो फ्लेक्शन इस, आ, स्पेशली हम यहाँ पे ले रहे हैं position of the foetus, position of foetus. और आइडल पोजीशन कौन सी होती है? आइडल इज फ्लेक्शन। फ्लेक्शन मतलब गर्दन को वो टच करके रखता है, ऐसे करके रखता है। चलो, then A stand for measure the amniotic fluid. और यहाँ एमनियोटिक फ्लूइड में स्पेशली हमें क्या मॉनिटर करना है? सिंगल पॉकेट की डेप्थ मॉनिटर करना है। कितनी होती थी? 2 से 8 सेंटीमीटर। चलो, M stand for fetal movement. चलो, the third is B stand for fetal breath movement and N stand for NST. अब फाइंडिंग देखो। सबसे पहले यदि फीटस की फ्लेक्शन पोजीशन है तो कितने मार्क्स मिलेंगे? 2। यदि फ्लेक्शन नहीं है तो 0 मार्क्स। दूसरा, एमनियोटिक फ्लूइड यदि नॉर्मल है, 2 से 8 इसकी सिंगल पॉकेट डेप्थ 2 से 8 आ रही है, इसका मतलब एमनियोटिक फ्लूइड नॉर्मल है। 2 से कम आ रही है मतलब ओलिगोहाइड्रोमिनास, 8 से ज्यादा आ रही है मतलब पॉलीहाइड्रोमिनास। ओलिगोहाइड्रोमिनास पॉलीहाइड्रोमिनास दोनों में ही कितने मार्क मिलेंगे? 0। यदि 2 से 8 आ रही है तो कितने मार्क मिलेंगे? 2। चलो, फीटल मूवमेंट, नॉर्मली यदि फीटल मूवमेंट 30 मिनट में इक्वल टू और मोर देन 3 है, इट इंडिकेट नॉर्मल। यदि 3 या इससे कम आ रहे हैं, मतलब 3 या इससे ज्यादा है तो नॉर्मल है, 3 से कम आ रहे हैं तो एबनॉर्मल है। चलो, ब्रीथिंग पैटर्न, नॉर्मली एक ब्रीथिंग पैटर्न होना ही चाहिए। ब्रीथ लेना स्टार्ट कर देगा ना फीटस, यहाँ पे ब्रीथिंग पैटर्न स्टार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर एक या उससे ज्यादा ब्रीथ आ रही है, इसका मतलब नॉर्मल है। और एनएसटी कैसा होना चाहिए? रिएक्टिव। रिएक्टिव का मतलब क्या था? Normal. So the score should be 10 out of 10, इसका मतलब नॉर्मल है। यदि 8 भी मिले तब भी हम कहेंगे कि it should be normal. So टोटल मैक्सिमम स्कोर कितना होना चाहिए? 10 आउट ऑफ 10। यदि 10 आउट ऑफ 10 नहीं है देन स्कोरिंग देखते हैं क्या कर सकते हैं हम। चलिए, सो टेस्ट इंटरप्रिटेशन, सबसे पहले if the score 10 out of 10 या तो 8 आउट ऑफ 10, हम कहेंगे इट इज नॉर्मल। और बायोफिजिकल टेस्ट कब करना है? आफ्टर एक वीक। दूसरा स्कोरिंग देखो, यदि स्कोर 6/10 आ रहा है तो अभी हमें रिपीट करना है, टेस्ट रिपीट। कब? Same day. Test should be repeat on same day. चलो, the third is if the score is four by ten आ जाए या दो बाई टेन आ जाए, इसका मतलब फीटस डिस्ट्रेस में है, take immediate action, immediate action, and it is best indicator, overall best diagnostic test for fetal wellbeing और the confirmatory test for the fetal wellbeing. चलो, what are the use of, use of biophysical test कब करना है? स्पेशली जब फीटल मूवमेंट कम मिले, डिक्रीज फीटल मूवमेंट, या तो फीटल हाइपोक्सिया में है या तो यूटेरोप्लेसेंटल सर्कुलेशन कम हो गया है, इनसफिशियंसी। बताओ यूटेरोप्लेसेंटल इनसफिशियंसी थी तो कौन सी वेरी, अ, डिसेलिब्रेशन देखने को मिल रहा था? Late deceleration. So these are the indication और द यूज ऑफ बायोफिजिकल। चलिए साहब, नाउ मूव ऑन, एक और छोटा सा टॉपिक है जिसको हम बोलते हैं modified biophysical test. So these are the indication. चलो now move on the next, चलाऊं आगे? चलो सो नेक्स्ट एक और छोटा सा टॉपिक है and that is modified biophysical test और द मॉडिफाइड बायोफिजिकल स्कोर। मॉडिफाइड क्यों बोला? क्योंकि इसमें केवल दो ही पैरामीटर चेक करते हैं, इसमें only involve टू पैरामीटर, केवल दो ही पैरामीटर देखते हैं, एक देखते हैं एनएसटी और दूसरा देखते हैं एमनियोटिक फ्लूइड। एमनियोटिक फ्लूइड में यहाँ पे हम मेजर करते हैं amniotic fluid index AFI. What is the normal range of AFI? 5 to 25 centimetre. चलो अब एनएसटी में हम क्या देखेंगे, एश्योरिंग है और नॉन एश्योरिंग है, और दूसरा फटाफट से यूएसजी की हेल्प से एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स देख लेंगे। So actually it is quick test या तो फास्ट टेस्ट और फास्ट टेस्ट, और इसमें 30 मिनट की जरूरत नहीं होती है, not require 30 minutes and specially it is only, ये लिख लेना कि ये केवल स्क्रीनिंग टेस्ट ही है, it is screening test only, diagnostic test नहीं है, नॉट द डायग्नोस्टिक टेस्ट। तो यदि कोई फीमेल आपके पास में आकर के फीटल मूवमेंट डिक्रीज की कंप्लेन कर रही है, then what you will do next? Specially आप क्या करोगे, दो चीजें करोगे, एनएसटी और amniotic fluid index, and this is the next screening test. तो क्वेश्चन बना लीजिए, देखो क्वेश्चन है, मान लीजिए ये कोई फीमेल है जो आपके पास में आई है, अ, ऑब्वियसली 33 वीक पे, इसकी कंप्लेन है decrease fetal movement, fetal movement कम हो गया है। Then what will do, next step क्या है? नेक्स्ट हम दो चीजें करेंगे, या तो एनएसटी कर सकते हैं या तो एनएसटी प्लस एएफआई कर सकते हैं। ये कौन सा टेस्ट हो जाएगा? This is modified biophysical test and this is only NST. अब यदि ये दोनों एबनॉर्मल आए तब कौन सा टेस्ट करेंगे? Go diagnostic test. And what is diagnostic test? Biophysical test और द बायोफिजिकल स्कोर। मैंने सारी कहानी अच्छे से समझा दिया है। So this is all about the complete related to fetal wellbeing. So thank you. अगला टॉपिक है लेबर। तो चलो we have to take a break and then next move on labour. चलिए साहब क्लियर है? चलो लिख लो, मैं YouTube वाले बच्चों से बात कर लेता हूं।
सबसे पहले Ram Lakhan good evening, Nirma good evening, Abhishek good evening, Shekhar, सभी के लड़के हमारे आते प्यारे गुरुजी को शेखर धाकड़ का कोटि कोटि। अरे शेखर भाई गुड इवनिंग, प्रणाम, नमस्कार। राम प्रकाश गुड लक यार, गुड इवनिंग। आपकी कोचिंग सेंटर कहाँ है? पुष्पेंद्र हमारी कोचिंग जोधपुर में है। मनीष गुड इवनिंग। अंकिया जोधपुर में, yes. Jitendra good evening. Sir ji NST वाली क्लास का चैप्टर नहीं आ रहा है सर, प्लीज़ बता दो। सर आपने मुझे पढ़ाया था और आज मैं दिल्ली AIIMS में हूँ। Thank you so much यार। हेलो सर, हाँ भाई थैंक यू, थैंक यू सबको good evening. Thanks and good evening to all dear aspirants. Share with all aspirants.